सभी साथियों को जय हिंद। मैं आपका साथी Dr. Ashok_Sharma एक बार फिर से आप सब लोगों के साथ। कैसे हो भाई आप सब लोग? आपकी तैयारियाँ कैसी चल रही हैं? निश्चित रूप से अच्छी चल रही होंगी। मैं एक बार फिर से आप सब लोगों के साथ एक टेस्ट के साथ, आप सब लोगों की बड़ी इच्छा रहती है कि सर यूट्यूब पर टेस्ट करवाया कीजिएगा, खूब सारे टेस्ट करवाया कीजिएगा। तो एक और टेस्ट आप लोगों के लिए है। टेस्ट का जो टॉपिक है वो है SPOCA। ये आपका टॉपिक है SPOCA, ठीक है भाई। और निश्चित रूप से आप सब लोग चाह रहे थे कि SPOCA, MHM, Parts of Speech, इस प्रकार की जो टॉपिक्स हैं इन पर ज्यादा से ज्यादा टेस्ट करवाए जाएँ। तो आज का जो टेस्ट होगा वो इन्हीं टॉपिक्स पे होगा। आप सब लोग बहुत मन से, पूरे मन से, पूरी गंभीरता के साथ ये समझते हुए कि ये जो हमारा टेस्ट है ये हम एग्जाम हॉल में बैठे हैं, वहाँ हमें पेपर मिल रहा है और उस पेपर को हम सॉल्व कर रहे हैं। इतनी गंभीरता के साथ आप सब लोग इस टेस्ट को देंगे। और टेस्ट शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि जो भी candidates English grade first, second, REET English की तैयारी करना चाह रहे हैं, ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करना चाह रहे हैं, वे कैंडिडेट्स प्ले स्टोर से Winners World इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें। बिल्कुल authentic content, selection oriented course आपको वहाँ मिलेंगे। कौन-कौन से कोर्सेस आपको यहाँ मिलेंगे वो हैं English Grade First, ये कोर्स आपको मिल सकता है, आप चाहें ज्वाइन कर सकते हैं। English Grade Second, इसके साथ ही राजस्थान अध्ययन का एक बहुत शानदार कोर्स है जिसमें राजस्थान अध्ययन में जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की किताबें चलती हैं, हमारा राजस्थान कक्षा 6 से 8 तक, उन पुस्तकों को वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेन किया हुआ है, उनके साथ और बहुत सारी चीजें ऐड की हुई हैं। ये आधारभूत पुस्तकें हैं, ऑथेंटिक बुक्स हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए ये कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स हो सकता है। रितु मैडम इसको पढ़ाती हैं, आप चाहें तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं। उसके साथ ही रीट प्री और मेंस के सभी कोर्सेस आपको यहाँ मिल सकते हैं, यानी इंग्लिश के प्री में लैंग्वेज फर्स्ट, लैंग्वेज सेकंड और REET English Mains के कोर्स आपको यहाँ उपलब्ध होंगे। अब हम आज की क्लास शुरू करते हैं।
और ये है हमारा आज का पहला क्वेश्चन। ठीक है, क्या है क्वेश्चन एक बार पढ़ लेते हैं ठीक से। Identify the clause structures in terms of, ये ऑफ है, in terms of SPOCA। Clear होगा क्वेश्चन क्या है? जब कभी भी आप लोग SPOCA के क्वेश्चन सोल्व कर रहे हो, सेंटेंस पैटर्न के क्वेश्चन सोल्व कर रहे हो, तो पहली आवश्यकता क्या होनी चाहिए आपकी? सबसे पहले आप क्या करेंगे? सबसे पहला जो आपका काम है वो है फ्रेज मार्किंग का। सबसे पहले आप उस सेंटेंस में काम में ली हुई सभी प्रकार की फ्रेजेस की मार्किंग कर लेंगे। जिस भी लड़के का SPOCA, SVOCA का जो टॉपिक है ये क्लियर नहीं होता है, उसकी वजह होती है कि उसके MHM यानी उसकी फ्रेजेज वाला टॉपिक है वो क्लियर नहीं है। क्लियर होगी बात? पहला काम क्या करेंगे, इस सेंटेंस में कितनी फ्रेजेज हैं उनको ढूंढेंगे। सबसे पहली फ्रेज है, मैं अंडरलाइन कर रहा हूं, my wife, ये पहली फ्रेज है, समझ में आ गया। दूसरी ऑलवेज, तीसरी हैज ए गुड क्राई, और उसके बाद है ओवर ए वेडिंग। ये आपकी फ्रेजेज हैं। आप पता करेंगे ये कौन कौन सी फ्रेजेज हैं। पहली my wife कौन सी फ्रेज है भाई? ये नाउन फ्रेज है। My wife कौन सी फ्रेज है बताओ बेटा? ये नाउन फ्रेज है। इसका हेडवर्ड कौन है? जब भी आप फ्रेज पढ़ें तो हेडवर्ड जरूर पढ़ें। इसका जो हेडवर्ड है वो कौन है? वाइफ, जो कि क्या है, एक नाउन है, ये इसका हेडवर्ड है। माई इसका प्री मॉडिफायर है। ये जो नाउन फ्रेज है, ये जो एनपी है, इस सेंटेंस में सब्जेक्ट का काम कर रही है, यानी ये जो फ्रेज है ये आपकी क्या है, सब्जेक्ट है। यहां तक होगा क्लियर। उसके बाद ऑलवेज जो वर्ड है ये एडवर्ब है, यहां हम इसको क्या कहेंगे, एडवर्बियल कहेंगे। फ्रेज है ये भी एडवर्ब फ्रेज है, तो इसलिए क्या कहलाएगी ये, एडवर्बियल कहेंगे, हम इसको ए कह देंगे। यहां तक भी कोई दिक्कत किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बहुत धीरे धीरे हम चलेंगे, एक एक बात को क्लियर करते हुए चलेंगे, ताकि टेस्ट देने के बाद आपको लगे कि हाँ हमने बहुत अच्छे तरीके से टॉपिक्स को क्लियर किया है। उसके बाद देखिएगा बेटा, ये जो आपकी है ये एच ए एस हैज, ये आपकी वीपी है। क्या है बेटा ये वीपी? वीपी का मतलब वर्ब फ्रेज है ये आपकी। क्लियर होगी बात? इस वर्ब फ्रेज में एक ही वर्ड है, और यदि एक ही वर्ड हो किसी भी फ्रेज में तो वो क्या होता है, वो हेडवर्ड होता है। ठीक है, तो ये हेडवर्ड है, वीपी है, इसको आप लोग क्या कहेंगे, पी कहेंगे। क्या कहेंगे, पी।
अब मेरा एक क्वेश्चन आप लोगों से है, बहुत साधारण सा क्वेश्चन, कि इस सेंटेंस में जो हैज वर्ड यूज हुआ है ये किस प्रकार की वर्ब है? ये लेक्सिकल वर्ब है तब तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे एल या लेक्सिकल लिख दें, और यदि ये वर्ब ऑक्सिलरी है तो आप क्या लिख दें, ऑक्सिलरी लिख दें। यानी आपका सीधा-सीधा क्वेश्चन ये है कि इस सेंटेंस में जो हैज वर्ड यूज हुआ है ये किस प्रकार की वर्ब है, मेन वर्ब है या हेल्पिंग वर्ब है, या ये कह दो लेक्सिकल वर्ब है या फिर ऑक्सिलरी वर्ब है। फटाफट सब लोग लिख देंगे भाई इसमें। यहां जो हैज वर्ड है ये लेक्सिकल वर्ब है। कौन सी वर्ब है ये? मेन वर्ब है। क्लियर होगी बात ये। अब ये आगे जो फ्रेज है इसके आगे a good cry, a good cry, ये कौन सी फ्रेज है? ए गुड क्राई कौन सी फ्रेज है? लिखो फटाफट, कौन सी फ्रेज है ये? यहां लिख लेते हैं अपन, समझ लेते हैं इसको अलग से। A good cry, a good cry, बताओ भाई कौन सी फ्रेज है? सबसे पहले ये बताओ कि इस फ्रेज में ये जो वर्ड क्राई है ये कौन सा Parts of Speech है? नाउन है या वर्ब है? क्योंकि क्राई वर्ब भी होती है, क्राई नाउन भी होता है। ये नाउन है और ये एनपी है, यानी नाउन फ्रेज है ये। ये आपके जो आपको यहां दिख रहे हैं ये दोनों वर्ड इसके प्री मॉडिफायर्स हैं। क्या बेटा ये प्री मॉडिफायर्स हैं, यानी ये भी एनपी है और ये एनपी इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट का काम कर रही है। किसका काम कर रही है? ऑब्जेक्ट का काम कर रही है। अब कई बच्चों के दिमाग में एक बात आएगी, क्या सर हैज वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट आता है? बिल्कुल सही बात है। जब कभी भी हैज, हैव, हैड, ध्यान से कहीं भी नोट कर लीजिएगा, जब कभी भी हैज, हैव, हैड इनको मेन वर्ब के रूप में पोजीशन बताने के लिए, क्या बताने के लिए? पोजीशन बताने के लिए प्रयोग किया जाए, तब इन वर्ब्स के बाद जो फ्रेज आती है, तब इन वर्ब्स के बाद जो वर्ड आते हैं वो क्या कहलाते हैं? ऑब्जेक्ट होता है। क्या होता है बेटा वो? ऑब्जेक्ट। जैसे आई हैव ए कार, मेरे पास एक कार है, ये आपका साधारण सा सेंटेंस है। I have, I have a car, मेरे पास एक कार है। इस सेंटेंस का पैटर्न क्या है? आई सब्जेक्ट, हैव वर्ब और ए कार क्या है? ऑब्जेक्ट है। उसी तरीके से ए गुड क्राई क्या है इसमें? ऑब्जेक्ट है। क्या है बेटा? ऑब्जेक्ट है। फिर ओवर ए वेडिंग, इसको बताओ भाई ये क्या है? ओवर ए वेडिंग कौन सी फ्रेज है? पहले फ्रेज का पता करेंगे तभी आप लोग SPOCA ठीक तरीके से कर पाएंगे। कौन सी फ्रेज है फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि सर ये ये फ्रेज है, लिखो भाई कौन सी फ्रेज है ये, लिख दिया, कौन सी फ्रेज है ये? ओवर अ वेडिंग। ओवर कौन सा Parts of Speech है ये बता दो, पता चल जाएगा। ओवर प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद ओवर के बाद क्या लिखा हुआ है? ए वेडिंग लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ अभी? ए वेडिंग लिखा हुआ है। चलो थोड़ा और समझते हैं ढंग से चीजों को। इसमें वेडिंग कौन सा Parts of Speech है? वेडिंग, वेडिंग इसमें नाउन है। कैसे पता चला नाउन है भाई? ये क्या है? ए, ये आर्टिकल है, और ये आर्टिकल अपने बाद यदि एक ही वर्ड ले रहा है, आर्टिकल के बाद यदि एक ही शब्द आए, वो निश्चित रूप से 100% नाउन ही हो सकता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं हो सकता है। आप लोगों को एक बात और बताते हैं कि नाउन को पहचानने के दो तरीके होते हैं। एक तो होता है सिमेंटिक, सिमेंटिक का मतलब होता है उसका अर्थ। सिमेंटिक से मतलब क्या होता है बेटा? सिमेंटिक, सिमेंटिक का मतलब होता है अर्थ से संबंधित। एक होता है सिंटेक्टिक, सिंटेक्टिक का मतलब होता है सेंटेंस में उसकी स्ट्रक्चर, सेंटेंस में उस शब्द का बाकी शब्दों से रिलेशन के आधार पर भी हम नाउन को आइडेंटिफाई करते हैं। एक सेंटेंस में लिखता हूं, Ramesh is a good boy, Ramesh is a good boy. देखो ये सारी बातें आप लोगों को इसलिए बताई जाती हैं कि आप पे अच्छे स्टूडेंट हैं, आप जानना चाहते हैं इस प्रकार की चीजें, आप इंटरेस्ट लेते हैं, तब एक टीचर को लगता है कि उसको बहुत सारी चीजें बच्चों को बतानी चाहिए, नई-नई चीजें उनको बतानी चाहिए। इसमें रमेश जो है ये किसी व्यक्ति का नाम है और नाउन क्या होता है? Naming word. यहां आपने रमेश को पहचाना किस आधार पे? इसके अर्थ के आधार पे। इसको कहते हैं semantic identification of a Parts of Speech. Clear हो गया अर्थ के आधार पे। चलो यहां आपके पास एक वर्ड है बॉय, और ये जो वर्ड है गुड, ये है एडजेक्टिव। ये क्या है बेटा? एडजेक्टिव है। आप इस एडजेक्टिव को तो जानते हैं, लेकिन इस बॉय का जो मीनिंग है ये आप नहीं जानते। जरूरी नहीं है कि वहां बॉय जैसा कोई आसान शब्द हो, बहुत मुश्किल शब्द भी हो सकता है। मानो वहां इस प्रकार का ऐसे ऐसे लिख दिया कोई हिब्रू भाषा में मानो, और आपसे पूछे कि गुड एडजेक्टिव है, क्योंकि आप पे पहचानते हैं ए आर्टिकल है ये पहचानते हैं, गुड एडजेक्टिव है ये पहचानते हैं, सिर्फ आपको ये शब्द नहीं आता, तो आप बता सकते हैं कौन सा शब्द है, क्योंकि एडजेक्टिव के बाद जो शब्द आएगा वो कौन सा होगा? नाउन होगा। ये क्या कहलाता है? Syntactic identification of a Parts of Speech, यानी वाक्य में उस शब्द का बाकी शब्दों के अनुसार प्रयोग जो किया हुआ है, बाकी शब्दों के रिलेशन के आधार पे हम उसको ढूंढ लेते हैं। उसी प्रकार से हमने ढूंढा कि ए जो वर्ड है ये आर्टिकल है और आर्टिकल के बाद जो शब्द आना चाहिए वो निश्चित रूप से क्या होना चाहिए? नाउन होना ही होना चाहिए। इसका मतलब ये पक्का क्या है? नाउन है। ये प्रेपोजिशन और ये नाउन फ्रेज, इसका मतलब ये भी क्या है? प्रेपोजिशनल फ्रेज है। ये क्या है बेटा? ये प्रेपोजिशनल फ्रेज है। और प्रेपोजिशनल फ्रेज सेंटेंस में क्या काम करती है? What is the function of a prepositional phrase in a clause? एक क्लॉज में प्रेपोजिशनल फ्रेज का क्या काम होता है? वो होता है एडवर्बियल का। किसका काम होता है बेटा? एडवर्बियल। तो ये भी क्या है? एडवर्बियल। अब बताइए आप लोग इस सेंटेंस की स्ट्रक्चर क्या है। जो भी ऑप्शन आपको लग रहे हैं उन ऑप्शन को आप क्या कर लें, टिक मार्क कर लें। मैंने एक एक वर्ड को आपको समझा दिया। क्लियर हो गई बात भाई? ठीक लगा? यदि आपको ठीक लगा हो, आपको मजा आया हो क्वेश्चन देख के, उसका, अ, सॉल्यूशन देख के, तो एक बार निश्चित रूप से अपने साथियों के साथ साझा कर दीजिएगा। यदि ठीक लगा हो तो शेयर कर दीजिएगा, अदरवाइज कोई, अ, बड़ी बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन चलते हैं। यह है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। बताओ भाई इसमें क्या पैटर्न है। सेंटेंस देख लो क्या है। That story about the alligators in the canal has been denied. सबसे पहला काम क्या है? फ्रेज की मार्किंग करेंगे, उसके बाद बताएँगे कि क्लॉज में क्या काम कर रही है वो फ्रेज। बताओ भाई, आंसर दीजिएगा फटाफट। चलो भाई, हो गया होगा अब तक। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये बताइएगा, ये जो that word है, T H A T, that, ये कौन सा Parts of Speech है? दैट कौन सा Parts of Speech है? आसान सी बात है, फटाफट लिख दो। बस हमने पूछ लिया आप लोगों से, बाकी आप जानते हैं कि स्टोरी नाउन है तो दैट क्या होगा? That story, ठीक है। डिमॉन्स्ट्रेटिव क्या है? एडजेक्टिव है, हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। That story about the alligators, alligators मगरमच्छ होते हैं, alligators in the canal, canal नहर होती है, हैज बीन डिनाइड। आपका काम दूसरा यह है कि आप इसको अबाउट को Parts of Speech बताओ कौन सा है।
अबाउट का Parts of Speech बताइएगा, कौन सा Parts of Speech है, फटाफट लिख दीजिएगा। Which Parts of Speech is about here in this sentence. इस सेंटेंस में अबाउट कौन सा Parts of Speech है? कम से कम पाँच क्वेश्चन आएँगे Parts of Speech के। कितने क्वेश्चन? पाँच क्वेश्चन आएँगे Parts of Speech के, पाँच क्वेश्चन आएँगे SPOCA के, और पाँच ही क्वेश्चन किसके आएँगे? MHM के। इसका मतलब हम पंद्रह क्वेश्चन को एक साथ लेके चलने का प्रयास कर रहे हैं। बताइए अबाउट क्या है? About the alligators, about the alligators, the article है, एलिगेटर्स नाउन है, ये अबाउट के बाद में नाउन आया हुआ है, ये प्रेपोजिशन है। क्या है ये? प्रेपोजिशन है। About him, about William Shakespeare, about democracy, about the country, about the village, उसके बारे में, इसके बारे में, उनके बारे में, हमारे बारे में। ऐसी स्थिति में अबाउट क्या होता है? प्रेपोजिशन होता है। अबाउट क्या होता है? प्रेपोजिशन होता है। समझ में आ गई बात? चलो एक सेंटेंस और लिखते हैं। They turn about and went away. ये लिखो भाई, they turn about, T U R N E D, they turn about and went away, and went away. ठीक है, आपको अबाउट बताना है कौन सा Parts of Speech है, अबाउट कौन सा Parts of Speech है ये बताना है। फटाफट लिखो भाई, देखो अबाउट कौन सा Parts of Speech है। दे टर्न्ड अबाउट, अबाउट का मतलब पीछे मुड़ना, दे टर्न अबाउट किधर मुड़े? पीछे मुड़े। क्या बता रहा है? डायरेक्शन बता दो, प्लेस बता दो। ये जो वर्ड आपका यहां, ये एडवर्ब है। क्या है बेटा ये? एडवर्ब। ये क्या है आपकी? एडवर्ब। ध्यान रखा करो भाई इस प्रकार से, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, अपन अपनी बातों पे बढ़ते हैं। ये दो चीजें आपने समझ ली यहां, अब अपन इसको अपने सेंटेंस पे आते हैं। ये पैटर्न कौन सा है ये जानने की कोशिश करते हैं। चलो भाई, आप लोगों ने निश्चित रूप से आंसर दे दिए होंगे। That story about the alligators in the canal, पूरी की पूरी एक फ्रेज है, पूरी की पूरी क्या है? एक फ्रेज है। अब बताइए ये फ्रेज है कौन सी और इसका हेडवर्ड कौन है? इस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं कि नहीं आते हैं? मैंने आपको बता दिया कि ये पूरी की पूरी एक फ्रेज है, आपको बताना है कि कौन सी फ्रेज है। एक बात, इसका हेडवर्ड कौन है, यानी इसको MHM में इसको आपको लेबल करना है, MHM बताना है, इसका, इसका MHM बताना है। इसका जो हेडवर्ड है वो कौन है? स्टोरी है, ये इसका हेडवर्ड है।
ठीक है, ये इसका क्या है? प्री मॉडिफायर है। और इसमें एम, ये आपका क्या है? एम, ये क्या आपका? एच। अब आगे क्या है इसमें ये बताओ। अबाउट द एलिगेटर्स, ये प्रेपोजिशनल फ्रेज है। क्या है बेटा ये? प्रेपोजिशनल फ्रेज। और किसी भी नाउन फ्रेज का पोस्ट मॉडिफायर कौन हो सकता है? किसी भी नाउन फ्रेज का पोस्ट मॉडिफायर कौन हो सकता है? प्रेपोजिशनल फ्रेज हो सकती है। याद है कि आपको जब हमने आपको MHM पढ़ाया था तब आपको बताया था कि नाउन फ्रेज का पोस्ट मॉडिफायर कौन हो सकता है? प्रेपोजिशनल फ्रेज हो सकता है। इसलिए आप ये नहीं लिखेंगे एम एम एम, ऐसे नहीं लिखेंगे, पूरा का पूरा क्या है? एक एम है, तो ये एम एच एम। फिर और देखिएगा, एक चीज और समझिएगा, इन द कैनल, किसमें? कैनल में, इन द कैनल, ये एक और प्रेपोजिशनल फ्रेज है। इन प्रेपोजिशन और द कैनल, ये एक और प्रेपोजिशनल फ्रेज है। इसका मतलब इसकी जो स्ट्रक्चर बनी वो एम एच एम एम बनी है, और इसका हेडवर्ड कौन है? इसका हेडवर्ड कौन है? स्टोरी है। और ये पूरी की पूरी क्या है? ये नाउन फ्रेज है। बेटा जब आप ऑथेंटिक बुक से एक्सरसाइज करेंगे तब आपको पता चलता है कि क्वेश्चंस किस लेवल के होते हैं। आपको जान के बड़ा अच्छा लगेगा कि ये जो पूरा टेस्ट है आज का, ये आपको English Grammar for today की एक्सरसाइज छह ई से ली हुई है। क्योंकि क्यों क्वेश्चंस हैं, किसी बच्चे को कंफ्यूज हो तो जाके बुक देख लेना और छह ई वाली जो एक्सरसाइज है वो मिला लेना, ये सेम एक्सरसाइज है। उसमें ऑप्शन वगैरह नहीं, ऑप्शन हमने सेट किए हैं इसके, आप लोगों के लिए इतनी मेहनत, इतनी मेहनत हमने की है। ये हो गया, यानी ये पूरा का पूरा आपका क्या है? सब्जेक्ट है। समझ में आ गई बात? क्लियर है? कंफ्यूज तो नहीं हो रहे ना? कंफ्यूज नहीं होना बेटा, इस लेवल की तैयारी करनी है आपको। इस लेवल की तैयारी करोगे तभी टॉप रैंक पे सिलेक्शन होगा। अदरवाइज मैं छोटा सा सेंटेंस लिख देता और फिर आप उसको कहते गुरुजी आ गया समझ में, वाह वाह क्या बात है, बड़ा अच्छा समझ में आया, लेकिन एग्जाम में जब क्वेश्चन आता तब आपको लगता कि ये कहां से आ गया। इसलिए पहले ही अच्छी तैयारी करके जाइएगा। अब ये देखिएगा, हैज बीन डिनाइड, ये पूरी की पूरी एक फ्रेज है और वो कौन सी है? वीपी, वाबल फ्रेज है, पैसिव वॉइस है। क्या है? पैसिव वॉइस है। अब बताओ इस पूरे सेंटेंस का क्या स्ट्रक्चर है? ये केवल और केवल एसपी है। ये क्या है बेटा ये? एसपी यानी सब्जेक्ट और प्रेडिकेटर, केवल दो ही चीजें हैं इसमें, एक सब्जेक्ट है और एक कौन है? प्रेडिकेटर। डिनाई का मतलब क्या होता है? D E N Y, deny. इसका सिमिलियर और ऑपोजिट वर्ड याद करने की कोशिश करो। डिनाई यानी मना करना होता है, इसका सिमिलियर वर्ड भी लिखो, इसका ऑपोजिट वर्ड भी लिखो, क्योंकि वर्ड पावर भी आपके सिलेबस में है, एंटोनम्स और सिनोनिम्स भी आपसे पूछे जाएँगे, तो डिनाई अच्छा वर्ड है, पूछा जा सकता है। चलो आगे बढ़ते हैं अभी क्वेश्चन नंबर थ्री, ये है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। चलो भाई बताओ इसका भी पैटर्न क्या है, क्वेश्चन क्या है? All of them were worrying about their own problems. फिर अबाउट आ गया, इस बार कोई गलती नहीं करेंगे। बताओ भी अबाउट क्या है यहां, कौन सा Parts of Speech है अबाउट? फटाफट लिखो भाई, जल्दी करें फटाफट, पेन चलता रहना चाहिए और पूरे जोश के साथ, मुझे भी जोश आना चाहिए, फटाफट चीजें आगे बढ़नी चाहिए। ऑल ऑफ देम एक फ्रेज है, ऑल ऑफ देम एक फ्रेज है। कौन सी फ्रेज है? नाउन फ्रेज है, निश्चित रूप से सब्जेक्ट है, इसका मतलब नाउन फ्रेज है। ये आपकी नाउन फ्रेज है, सब्जेक्ट का काम कर रही है इसलिए सब्जेक्ट लिख देंगे। इसका हेडवर्ड कौन है फटाफट लिखिएगा भाई, फ्रेज है तब कोई न कोई हेडवर्ड भी तो है, बताइएगा ऑल ऑफ देम में हेडवर्ड कौन है? ऑल ऑफ देम बताओ बेटा, ये फ्रेज तो हो गई लेकिन हेडवर्ड कौन है इसमें? कई बच्चों को लग रहा है सर ऑल है, कईयों को लग रहा है देम है। अब कैसे पता करें ऑल है या फिर देम है? चलो मैं आप लोगों को बताता हूं। हेडवर्ड और प्री मॉडिफायर या फिर मॉडिफायर में मॉडिफायर्स जो होते हैं वो हमेशा ऑप्शनल होते हैं और हेडवर्ड क्या होता है? ऑप्शनल नहीं होता है, यानी आप हेडवर्ड हटा देंगे तो फिर उसका कोई मीनिंग नहीं रह जाएगा। इसमें से कौन से को हटा दो कि सेंटेंस नहीं बने, फिर ऑल को हटा दें या देम को हटा दें, आप ऑफ देम को हटा दो, all were worrying about their own problems, ठीक है, क्या दिक्कत है, बन रहा है ना sentence. All were worrying about their own problems, sentence बन रहा है, क्या दिक्कत है? तो हेडवर्ड कौन है? ऑल ही है। यदि आप लोग ऑल ऑफ को हटा देंगे, ऑल को हटा देंगे, ऑफ देम, तो फिर कंप्लीट नहीं हो रहा है। इस प्रकार से आप वहाँ देखिएगा हेडवर्ड कौन होता है और प्री मॉडिफायर्स या फिर पोस्ट मॉडिफायर कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, इस प्रकार से आइडेंटिफाई करेंगे। वार वरिंग, ये देखिएगा, ये आपकी क्या है, वीपी है, तो एस हो गया, पी प्रेडिकेटर हो गया, अबाउट देयर ऑन प्रॉब्लम्स, ये क्या है, पूरी की पूरी प्रेपोजिशनल फ्रेज है। अबाउट प्रेपोजिशन, ये देयर ऑन प्रॉब्लम, ये क्या है आपकी नाउन फ्रेज, नाउन के साथ क्या आ जाए, प्रेपोजिशन आ जाए तो क्या होती है, प्रेपोजिशनल फ्रेज होती है। और प्रेपोजिशनल फ्रेज सेंटेंस में क्या काम करती है बताइए भाई। प्रेपोजिशनल फ्रेज एक सेंटेंस में क्या काम करती है, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा क्या काम करती है, बताइएगा। एडवर्बियल का काम करती है। किसका काम करती है? एडवर्बियल का। तो ये क्या होगी आपकी, एडवर्बियल हो गई। क्या पैटर्न हुआ? एस पी ए, ये पैटर्न हुआ इसका, एस पी ए पैटर्न हुआ। कहां है ऑप्शन इसमें? इसमें ऑप्शन है सी, एस पी ए हुआ इसमें। ठीक है भाई, आगे बढ़ सकते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। Question number four, question number four, ये है आपका क्वेश्चन नंबर फोर। ठीक है, चलो फटाफट बता दो। पहला काम क्या करेंगे? फ्रेज ढूंढेंगे। फ्रेज का क्या करेंगे? हेडवर्ड ढूंढेंगे, उसका प्री मॉडिफायर या फिर पोस्ट मॉडिफायर ढूंढेंगे और उसके बाद फिर आगे की प्रक्रिया जारी रखेंगे। यह है the police, the police, P O L I C E, phonetic transcription क्या होता है इसका बताओ भाई। P O L I C, police का पे ए ले, ये होता है इसका पे ए लिस, पुलिस। ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन होता है। पुलिस नहीं कहेगा कोई भी, ठीक है, नहीं कहोगे ना, बिल्कुल नहीं कहेंगे। तो ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन हमने देखा। चलो आगे और बढ़ो। दूसरी क्या फ्रेज है इसमें? कॉट, ये दूसरी फ्रेज है। ये सब्जेक्ट यानी नाउन फ्रेज, ये वीपी यानी प्रेडिकेटर। किसको पकड़ा? The thief. किसको? The thief. तो ये क्या हो गई आपकी, है तो ये भी नाउन फ्रेज, लेकिन ये किसका काम कर रही है? ऑब्जेक्ट का काम कर रही है। किसका काम कर रही है बेटा? ऑब्जेक्ट का। और उसके बाद है रेड हैंडेड, हैंडेड नहीं कहेंगे, क्या कहेंगे? रेड हैंडेड। और ये आपकी एडजेक्टिव फ्रेज है। कौन सी फ्रेज है? एडजेक्टिव फ्रेज है। क्लियर होगी? तो आपका सब्जेक्ट, प्रेडिकेटर, ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के बाद आने वाली एडजेक्टिव फ्रेज कॉम्प्लीमेंट का काम करती है। किसका काम करती है? कॉम्प्लीमेंट, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। किसका काम करती है बेटा? ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। तो इसमें देख लीजिएगा कहां है, एस पी ओ सी, ये इसका आंसर हो गया एस पी ओ सी। समझ में आ गई? चलो भाई एक चीज और बताइए मुझे, यहां डेफिनेट आर्टिकल the का प्रयोग किया हुआ है। डेफिनेट आर्टिकल the का जो प्रयोग किया जाता है वो दो सेंस में किया जाता है, एक generic use of article the और एक specific use of article the. आजकल ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैं एक सेंटेंस लिख रहा हूं आप लोगों के लिए, कौन सा सेंटेंस है देखना। The cow is, ये सेंटेंस है, the cow is a useful animal, useful animal, A N I M L, the cow is a useful animal. ठीक है, दूसरा है the cow is a, the cow is a useful animal. तीसरा है cows are useful animals, cows are useful animals. एक है the boys standing there are intelligent, the boys standing there are intelligent, I N T E L L I, intelligent बोलेंगे, इंटेलिजेंट नहीं बोलेंगे। ये, ये भी हो सकता था the cows grazing there are mine, the cows grazing there, गाय जो वहाँ चल रही है मेरी है। ठीक है, अब आपका जो आंसर है वो ये है, ये सेंटेंस सही है, या ये सही है, ये सही है, ये सही है। इसको मैं नंबर दे देता हूँ एक, दो, तीन और चार। आप कमेंट बॉक्स में फटाफट लिख के बताओ कि इनमें से कौन-कौन से सेंटेंस सही हैं और कौन से सेंटेंस सही नहीं है। आपका काम यह है, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। फटाफट लिखो भी कौन-कौन से सेंटेंस सही है इसमें। यहीं से एक टॉपिक निकल के आता है स्पेसिफिक यूज और generic use of article. Specific का मतलब विशेष और जेनेरिक का मतलब सामान्यकरण में। The cow is a useful animal, sentence सही है। सिंगुलर के साथ आर्टिकल the का प्रयोग किया जा सकता है पूरी जाति को बताने के लिए। यहाँ जो आर्टिकल the का प्रयोग है इसको कहते हैं generic use of article the, generic use, J A N E R I C, generic use of article the. ठीक है, ऐसा एक क्वेश्चन पूछा हुआ पिछला कोई एग्जाम हुआ था शायद, उसमें पूछा था कि यहाँ आर्टिकल the का प्रयोग स्पेसिफिक है जेनेरिक है, तो ये जेनेरिक है। ये the cow is, यहाँ पर ए लिख देते हैं, a cow is, a cow is, ये द वाला तो सेम ही होगा ना, a cow is a useful animal, ये भी ठीक है। सिंगुलर के साथ ए का प्रयोग किया जाए या एन का प्रयोग किया जाए तब भी पूरी जाति को बताता है, यानी ये दोनों सेंटेंस बिल्कुल क्या है, ठीक है। ये जो ए का प्रयोग है ये भी क्या है, जेनेरिक है। वैसे ए का प्रयोग इंडेफिनिट आर्टिकल है, उसका प्रयोग जेनेरिक ही होता है, उसका स्पेसिफिक होता ही नहीं है। यानी आप आर्टिकल ए का प्रयोग करेंगे, कई बच्चों को लग रहा हो कि सर बहुत डीप जा रहा है, डीप नहीं जा रहा है बेटा।
आपको ईमानदारी से बताता हूं, ये क्वेश्चन, अ, शायद जो आपकी वीडियो की एग्जाम हुई थी उसमें आया हुआ है कि स्पेसिफिक यूज है, जेनेरिक यूज है। आप कह रहे हो सर डिटेल में जा रहे हो, नहीं बेटा, ये सारी चीजें आपको पढ़नी चाहिए। ये द का स्पेसिफिक, ये जेनेरिक यूज हो गया। जेनेरिक का मतलब होता है पूरी जाति के लिए सामान्य रूप से जब प्रयोग किया जाए वो जेनेरिक यूज होता है। स्पेसिफिक का मतलब विशेष रूप से किया जाए। जैसे यहां देखिएगा, ये सेंटेंस भी सही है, ए यहां लगाएं ये भी सही है, द काउज ये भी सही है। इसको जीरो यूज स्पेसिफिक कहते हैं, यहां बिल्कुल यूज नहीं हुआ है, इसको जीरो कहते हैं। लेकिन यहां जो काउज हैं ये भी क्या है, जेनेरिक है, यानी सारी गायों का जिक्र यहां हो रहा है जाति के रूप में। यहां जो द का प्रयोग हो रहा है ये जो है ये स्पेसिफिक यूज है। आर्टिकल the का ये जेनेरिक यूज नहीं है, ये स्पेसिफिक यूज है, यानी वे लड़के जो वहां खड़े हैं वो कौन से हैं, इंटेलिजेंट हैं। छोटी सी बात दिमाग में आ गई, मैंने आपको बता दिया कि जेनेरिक यूज क्या होता है और स्पेसिफिक यूज क्या होता है। जब आर्टिकल the का प्रयोग किसी नाउन के साथ किया जाए, सिंगुलर के साथ, जो पूरी जाति की तरफ इशारा करे, तब वो क्या होता है, जेनेरिक यूज होता है। और जब आर्टिकल the का प्रयोग इस प्रकार से किया जाए, किसके लिए, किसी विशेष रूप से बताने के लिए, पार्टिकुलर के लिए, जिस प्रकार से यहां किया हुआ है फोर्थ वाले में, तो ये क्या होता है, ये स्पेसिफिक यूज होता है। चीजें समझ में आ गई होगी भी आपके। चलो आगे बढ़ते हैं, अब अपन आगे बढ़ते हैं। शाबाश, बहुत अच्छे बच्चे हैं भैया आप सबके सब लोग, बड़ा मन से टेस्ट दे रहे हैं, बड़ा मन से सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। एक क्वेश्चन फिर आ गया, वी सब्जेक्ट है, वी विल रिहर्स, ये क्या है आपकी पी है, क्या रिहर्स करेंगे, रेगीज एक्ट, ये आपका क्या है, ऑब्जेक्ट है। वंस अगेन, एक बार फिर से, वंस अगेन, एक बार फिर से, क्या है ये, एडवर्बियल है। क्या है बेटा ये, एडवर्बियल है। तो S P O A, S P O A, clear होगी। अब आपका एक काम है, वो क्या है, ये लास्ट वाली जो फ्रेज है वंस अगेन, आपको बताना है ये कौन सी फ्रेज है। आपका काम क्या है, आपको ये बताना है कि कौन सी फ्रेज है, और फिर इसके साथ ही साथ ये भी बताना है कि इसका हेडवर्ड कौन सा है। ये आपका काम है, फटाफट लिख दीजिएगा ये कौन सी फ्रेज है और इसका हेडवर्ड कौन है। आगे बढ़े, चलो अभी आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। ये आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, आंसर करो भाई फटाफट क्वेश्चन नंबर सिक्स का।
Question number 6, on wages policy, ये आपका ये कौन सी फ्रेज है? प्रेपोजिशनल फ्रेज है। ऑन प्रेपोजिशन है, इसका मतलब ए है, एडवर्बियल है। उसके बाद देखिएगा the leader of the opposition, ये क्या है? The leader of the opposition पूरा का पूरा क्या है? सब्जेक्ट है। क्या है बेटा ये? ये आपका सब्जेक्ट है। ऐसे पीछा नहीं छोड़ना है आप लोगों को, बताना है कौन सी फ्रेज है, इसका हेडवर्ड कौन है ये बताना है। The leader of the opposition, ये आपका नाउन फ्रेज यानी एनपी है, लीडर इसका हेडवर्ड है, of the opposition prepositional phrase है जो कि नाउन फ्रेज का पोस्ट मॉडिफायर है। आप बताइए इसकी स्ट्रक्चर क्या है? Of, sorry, the leader of the opposition, इसकी स्ट्रक्चर क्या है? मैं ऑप्शन लिख रहा हूं, पहला एम एच एम, ये है एच एम एम, दूसरा M H M M M, M H M M. बताओ अब इसकी क्या स्ट्रक्चर है। चार ऑप्शन आपके पास, ए बी सी डी, ये चारों ऑप्शन जो हैं वो हैं ए बी सी डी, चारों ऑप्शन है। बेटा क्लास के बाद आपको लगना चाहिए कि हमने कुछ समय दिया है, ऐसा नहीं है कि आप लोग क्लास लेंगे और आपके दिमाग को जोर भी नहीं आएगा, आप ऐसे ही बैठे-बैठे मौज मस्ती करके क्लास लेके चला जाएँगे, ऐसा नहीं है बेटा। आपको बहुत सोचना पड़ेगा तब जाके क्लास कंप्लीट होगी। आपको कई क्वेश्चंस के आंसर देने पड़ेंगे तब ये क्लास कंप्लीट होगी। आप बहुत कुछ सीखेंगे तब ये क्लास कंप्लीट होगी। बताओ, ऐसे ही टॉपर्स नहीं बन जाते हैं बेटा। आपको टॉपर बनने के लिए जिद्दोजहद करनी पड़ेगी, चीजों को इस ढंग से पढ़ना पड़ेगा। मैं सारे क्वेश्चंस नहीं पढ़ा सकता ऐसे, मेरी अपनी सीमाएँ हैं, लेकिन आपको सारे क्वेश्चंस ऐसे ही पढ़ने हैं। जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो हर एक क्वेश्चन में इस प्रकार से निकाल के पढ़ेंगे। इसकी स्ट्रक्चर है, ये एम है, ये एच है और ये पूरा का पूरा क्या है, एम है। यानी प्रेपोजिशनल फ्रेज पूरी की पूरी एक मॉडिफायर मानी जाती है, पोस्ट मॉडिफायर। एज बीइंग, ये आपकी वर्ब है, क्या है ये? प्रेडिकेटर। थोड़ा सा इसको मिटा लेते हैं, चीजें समझ में आ जाएँगी आपके क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, नहीं तो खोज पोछ हो जाएगा पूरा। इसको मिटा लेते हैं। चलो अब देखते हैं फिर ये देखिएगा, इज बीइंग, ये क्या है? वर्ब है, यानी ये आपकी प्रेडिकेटर है। एक्सट्रीमली कॉशस, एक्सट्रीमली कॉशस कौन सी फ्रेज है? फ्रेज नहीं पता करोगे तो SPOCA नहीं आ सकता आपको, आप फिर तुक लगाएँगे सिर्फ, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। ये आपकी एडजेक्टिव फ्रेज है और बी के बाद ये आपकी बी वर्ब, बी के बाद यदि आपके एडजेक्टिव फ्रेज आती है, क्या आती है भाई? बी के बाद एडजेक्टिव फ्रेज आती है तो बताइए वो क्या होता है? आपने सेंटेंस पैटर्न पढ़ा होगा, बी वर्ब के बाद यदि एडजेक्टिव फ्रेज आए तो वो क्या कहलाती है? वो कॉम्प्लीमेंट कहलाती है। बी के बाद he is very intelligent, he is being very clever, बहुत चालाक बन रहा है, he is being very clever, C L E V R. ऊपर वाला सेंटेंस ऐसा ही है बस, इसकी बता दो structure, he is being very clever. बताओ भाई, ही क्या है? सब्जेक्ट, इज बीइंग वर्ब है, very clever, adjective phrase S P C, head word clever, very adverb. समझ में आ गई बात? वेरी क्या है यहां? एडवर्ब। तो एक्सट्रीमली भी क्या है यहां? एडवर्ब है एक्सट्रीमली, और ये क्या है आपकी? एडजेक्टिव है। तो पैटर्न क्या हुआ इसका? एस पी, देखिएगा ये ए हो गया, उसके बाद में ये क्या था? ये एस ए एस, ये पी और ए एस पी सी, ये देखो ये रहा ए एस पी सी। ठीक है भाई, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, बताना जरूर है भाई किसके कितने क्वेश्चन सही होते हैं, बताएँगे जरूर। नो डाउट बहुत अच्छा सेंटेंस है, नो डाउट बहुत अच्छा सेंटेंस है। ये आपकी एक फ्रेज, दे दूसरी फ्रेज, विल टेल तीसरी फ्रेज, अस एक और फ्रेज, द सेम स्टोरी एक और फ्रेज, टुमारो एक और फ्रेज। पहले फ्रेज मार्किंग कर लो, कर ली क्या? क्या सही कर रहे हो आप लोग जैसा मैं कर रहा हूं? आप लोग भी प्रैक्टिस कीजिएगा साथ साथ। नो डाउट, पहले तो ये बताओ कौन सी फ्रेज है? No doubt, D O U B T, no doubt कौन सी फ्रेज है?
नो डाउट नाउन फ्रेज है। कौन सी फ्रेज है? नाउन फ्रेज। हेडवर्ड कौन है? डाउट। ये क्या है? नो एडजेक्टिव है। अब इसमें सबसे बड़ी बात जो वो ये है कि ये जो नाउन फ्रेज है इस सेंटेंस में किसका फंक्शन कर रही है? बहुत रेयर फंक्शन है ये नाउन फ्रेज का। नाउन फ्रेज सब्जेक्ट का काम करती है, नाउन फ्रेज ऑब्जेक्ट का काम करती है, नाउन फ्रेज कॉम्प्लीमेंट का काम करती है। नाउन फ्रेज कई बार एडवर्बियल का भी काम करती है। कई बच्चों को याद आ रहा होगा, जिस दिन हम आपको नाउन फ्रेज पढ़ा रहे थे उस दिन बताया था कि नाउन फ्रेज क्या काम करती है, एडवर्बियल का भी काम करती है जिसमें प्रेपोजिशन छुपी हुई होती है। कैसे? नो डाउट यहां एडवर्बियल का काम कर रही है। क्या था ये? They will tell us the same story tomorrow without any doubt. No doubt क्या था ये? विदाउट एनी डाउट था। तो इस प्रकार से यहां ये जो है, बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा कि सर नाउन फ्रेज क्या एडजेक्टिव का काम, सॉरी एडवर्बियल का काम करती है। हां बिल्कुल करती है, और यहां ये एडवर्बियल ही है। तो ये क्या है? एडवर्बियल। दे क्या है? सब्जेक्ट। विल टेल क्या है? प्रेडिकेटर, यानी वर्ब, अस ऑब्जेक्ट। कौन सा ऑब्जेक्ट है ये आप जानते हैं, हमने पहले वाले टेस्ट में चर्चा की थी, direct object, indirect object, cognate object, prepositional object, सभी प्रकार की चर्चा हम कर चुके हैं। आज नहीं बताएंगे आपको दोबारा। आप बताओ यहां अस कौन सा ऑब्जेक्ट है? अस कौन सा ऑब्जेक्ट है? आपका काम है ये, आप बताओ फटाफट। अस कौन सा ऑब्जेक्ट है? द सेम स्टोरी, ये भी ऑब्जेक्ट है। हमें बताई, क्या बताई? द सेम स्टोरी, तो ये भी ऑब्जेक्ट है। कब बताया? टुमारो। कब बताई? टुमारो। तो ये भी क्या है? एडवर्बियल। तो बना A S P O O A, ये पैटर्न है इसका। अब देख लो भाई ये कौन से में है, वही आपका आंसर होगा। A S P O O A, ये पैटर्न है इसका। चलो भाई अब एक बात और पूछते हैं आपसे हम, ये जो सेम है, ये सेम दिख रहा है, ये कौन सा Parts of Speech है? पहली बात कौन सा Parts of Speech है ये लिखो पहले तो, कि सेम यहां कौन सा Parts of Speech है, और फिर बताइएगा। बता दिया कई लोगों ने कि सर ये एडजेक्टिव है। क्या है ये? एडजेक्टिव है, डिटरमिनर कह सकते हैं। कौन सा है? डिमॉन्स्ट्रेटिव है। कौन सा है? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। कौन सा एडजेक्टिव बेटा ये? डिमॉन्स्ट्रेटिव। ये सेम स्टोरी डिमॉन्स्ट्रेटिव होता है। इसी प्रकार से एक वर्ड और होता है, देखिएगा, दिस लिखेगा, this was the very question, this was the very question the teacher asked me, The teacher asked, A S K E D, asked me, इसको डे बोलोगे कि टे? A S K E D, ये आस्क के बाद में टे है या डे है? ये जो ईडी साउंड है ये टे की साउंड है या डे की? ये टे की साउंड है। किसकी साउंड है ये? टे की। फोनेटिक्स पढ़ लेना ठीक से, ठीक है। मेरा जो क्वेश्चन है वो ये है कि वेरी कौन सा Parts of Speech है? Very, the teacher asked, the teacher, this was the very question. Very कौन सा Parts of Speech है? जो Parts of Speech सेम है वो ही कौन है? वेरी है, यानी ये भी डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। कौन सा एडजेक्टिव है? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। He is very intelligent, he is very intelligent, I N T E double L I G E N T, he is very intelligent. यहां वेरी कौन सा Parts of Speech है ये बताओ। ये वेरी, यहां वेरी कौन सा है, वहां वेरी कौन सा है? आपको जानकारी है कि आज हम कितने नंबर का पेपर लेके चल रहे हैं? 5 नंबर एग्जाम में SPOCA के, 5 नंबर एग्जाम में MHM के, 5 नंबर एग्जाम में Parts of Speech के, 15 नंबर का लेके चल रहे हैं। बहुत लंबा पेपर है, यानी बहुत लंबी लंबी बातें करनी है हमें, बहुत अच्छी अच्छी बातें। वेरी कौन सा Parts of Speech है बताओ? इंटेलिजेंट क्या है? एडजेक्टिव, तो वेरी क्या हो गया? एडवर्ब। यहां एडवर्ब, लेकिन यहां क्या है? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। चीजें समझ में आ गई होंगी भी। चलो आगे बढ़ते हैं। Question number 8, question number 8, the porter called me a taxi. The porter called me a taxi. Porter कुली होता है। द पोर्टर, ये आपकी एक फ्रेज, कॉल्ड एक, मी एक और ए टैक्सी एक, ये फ्रेजेज हैं इसमें। आसान सा ही है, कोई दिक्कत नहीं। The porter called me a taxi, इसको ऐसे भी लिख सकते थे, the porter called a taxi for me, इसको ऐसे भी लिख सकते थे, the porter, P O R T R, the porter called a taxi for me, a taxi for me, ऐसे भी लिख सकते थे। दोनों की स्ट्रक्चर बता दो, चलो पहले तो इसकी बताओ, इसकी और फिर इसकी। ये बी क्वेश्चन मान लेते हैं इसी का, ये इसी का बी क्वेश्चन है। इसकी भी स्ट्रक्चर बता दो। इसकी तो ये है सब्जेक्ट, ये है वी, ये है आपका ऑब्जेक्ट और ये भी क्या है? ऑब्जेक्ट। दो ऑब्जेक्ट हो गए इसमें। इसमें ये जब ऑब्जेक्ट इस तरीके से लिखा जाता है, फॉर मी, फिर कह रहा हूं देखिएगा, तो आप इसको क्या नहीं कहना, अब इसको ऑब्जेक्ट नहीं कहना, अब आप इसको एडवर्बियल कहना। क्या कहना बेटा इसको? एडवर्बियल, क्योंकि अब ये प्रेपोजिशनल फ्रेज बन गई है। क्या है? प्रेपोजिशनल फ्रेज। ठीक है, इसमें इतनी बातें थी समझाने जैसी, वो हमने आपको समझा दी है। आगे चलते हैं। ये देखिएगा, ये इसलिए पूछा हुआ था कि कॉल वर्ब से कंफ्यूज नहीं हो जाए। इस क्वेश्चन को फटाफट आंसर करो। The potter called me a yob. Yob का मतलब होता है उदंडी सा लड़का, थोड़ा शैतान किस्म का लड़का होता है yob. The potter called me, potter subject, called verb, me object, और ये जो नाउन फ्रेज है it refers to this object. ये नाउन फ्रेज इस किसके लिए है? मी के लिए है, यानी ऑब्जेक्ट के लिए है। तो ये क्या है? ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। My friends call me, my friends call me Asu. मेरे फ्रेंड्स मुझे आंसू कह के बुलाते हैं। क्या कहते हैं? आंसू। तो कॉल मी आंसू, आंसू क्या है? कॉम्प्लीमेंट है। आंसू क्या है? कॉम्प्लीमेंट है। समझ में आ गई होगी बात ये। तो ये क्या है इसमें? एस पी ओ सी, कहां भी इसमें एस पी ओ सी, ये था इसमें आपका आंसर। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Question number 10, Ramesh sounds an interesting guy, it sounds a good decision. इसकी बना लो पहले, समझ में आ जाएगा। It sounds, S O U N D S, it sounds a good decision, D E C I S I O N, it sounds a good decision. It क्या है? Subject, sounds verb, a good decision complement है ये, ये क्या है? कॉम्प्लीमेंट है। समझ में आ गया? इस प्रकार से साउंड वर्ब अपने बाद क्या लेती है? कॉम्प्लीमेंट लेती है। बिल्कुल वैसे ही है। रमेश सब्जेक्ट है, साउंड्स सीम्स है, ये साउंड का मतलब क्या है? सीम्स, प्रतीत होता है। Appears, A double P E A R S, appears, looks, L double O K S, looks. ठीक है, ये इसके अर्थ में यूज हुआ है साउंड। समझ में आ गया? इंटरेस्टिंग गाय, वो एक अच्छा लड़का दिखता है, इंटरेस्टिंग गाय दिखता है। तो ये आपका सब्जेक्ट, ये आपकी वर्ब, और ये पूरी की पूरी जो आपकी नाउन फ्रेज है, ये नाउन फ्रेज कॉम्प्लीमेंट है बेटा। क्या है ये? कॉम्प्लीमेंट है। समझ में आ गई होगी चीजें आपके, क्या है? सब्जेक्ट वर्ब कॉम्प्लीमेंट है। चलो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Ramesh knows an interesting story, आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत ये सबका सही होना चाहिए, एक भी बच्चा ऐसा नहीं होना चाहिए जो कंफ्यूज हो जाए इसमें। एग्जाम में सारे के सारे क्वेश्चंस ऐसे नहीं आते हैं, बहुत डिफिकल्ट, इजी भी आते हैं। डेढ़ सौ में से इजी भी आएँगे, डिफिकल्ट भी आएँगे और बीच बीच के से भी आएँगे, सारी चीजों के आएँगे। ये जो आसान है उनमें से एक है। रमेश क्या है? सब्जेक्ट, नॉज जानता है, क्या जानता है? एन इंटरेस्टिंग गाय, एक अच्छे से इंटरेस्टिंग लड़के को वो जानता है। क्या जानता है? एक इंटरेस्टिंग लड़के को जानता है। तो क्या हो जाएगा इसमें? एस पी ओ। आपका काम यह है, इसकी पैसिव वॉइस बना दो, इस सेंटेंस की पैसिव वॉइस बना दो फटाफट। ये काम है आपका, इस सेंटेंस की पैसिव वॉइस बनाइएगा। देखते हैं कितने बच्चों की इसकी पैसिव वॉइस सही बनती है, क्योंकि हमने क्या कहा, ऑब्जेक्ट है ये, ऑब्जेक्ट है तो क्या बनेगी? पैसिव वॉइस बनेगी ना, बनाइए। नो वर्ब के बाद बाई नहीं आता है, क्या नहीं आता है? बाई नहीं आता, क्या आता है? टू आता है। तो बाई के स्थान पे क्या आएगा? पैसिव वॉइस में जब बाई लिखते हैं वह बाई नहीं आएगा, क्या आएगा? नो के बाद में थर्ड फॉर्म नॉन बन जाएगी, फिर टू आएगा। ये ध्यान रखने की बात थी। आगे ही सामने तो आप लोगों को बता दी बस। Most of us are working this evening, ये भी आसान है, कोई दिक्कत नहीं, आसान से होने वाला सेंटेंस है। मोस्ट ऑफ अस ये are working this evening, subject are working predicator और दिस इवनिंग एडवर्बियल। दिस इवनिंग क्या है? एडवर्बियल। तो क्या बन गया? वी तो लिखा ही नहीं, एडवर्बियल। ठीक है, क्या हो गया इसमें? S P A, subject verb adverbial, subject predicator adverbial, this evening. चलो भाई आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अच्छा सेंटेंस अभी ये भी। वी स्टेड, वी क्या है? Subject, stayed verb in a camp for teenagers. हम एक कैंप में रुके जो किन के लिए था? किन के लिए था भाई? टीन एजर्स के लिए था। एक कैंप फॉर टीन एजर्स। कहां रुके हम? यहां रुके अपन, एक कैंप फॉर टीन एजर्स, एक ही है ये, तो क्या लिख देंगे हम? S P A. नेक्स्ट देखिएगा, वो पहले वाला सेंटेंस था वो इसलिए लिखा हुआ था कि इसका इससे कंपेयर करना है कि उसमें एक है एडवर्बियल और इसमें दो है एडवर्बियल, यानी एक कब हो और दो कैसे होती है समझना है। बस इस सेंटेंस में आपको यही समझाया हुआ है कि एडवर्बियल एक हो तो एक लिखनी है, दो हो तो दो लिखनी। इसमें क्या देखो, वी, आप आंसर कर दिया सबने, आप फटाफट आंसर कर दिया करो भाई, जितना जल्दी आंसर करोगे उतना जल्दी हम चीजों को आगे बढ़ाएँगे। वी स्टेड, ये क्या है आपका, ये प्रेडिकेटर, ये आपका सब्जेक्ट। इन ए कैंप, हम एक कैंप में रुके, फॉर एजेस, कई दिनों तक, फॉर एजेस, तो ये अलग है क्या एडवर्बियल, और ये अलग एडवर्बियल है। समझ में आ रही है ना, ये अलग एडवर्बियल है, ये अलग है। जबकि वो ए कैंप फॉर टीन एजेस, एक कैंप किनके लिए, टीन एजेस के लिए, वो एक ही था। तो यहाँ ए और यहाँ भी ए, तो क्या लिखेंगे इसमें, एस पी ए ए। क्या समझा रहा है अभी इस टॉपिक में? यहाँ ये, ये बताने की कोशिश की है कि जब एक सेंटेंस में एक से ज्यादा एडवर्बियल हो तो आपको उनको एक से ज्यादा बार मार्क करना है, ऐसा नहीं कि एक ही बार करना, और ये पहचानना भी है कि एक ही एडवर्बियल है या एक से ज्यादा है। चलो अभी आगे देखते हैं, आगे देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 14। चलो भाई, शायद क्वेश्चन नंबर 15 आ गया, 15 क्वेश्चन बताओ भाई, इसका आंसर कर दो फटाफट। ये लास्ट क्वेश्चन भी है आज की क्लास का, इसलिए इसको सब लोग आंसर करेंगे। लास्ट क्वेश्चन है, सब आंसर करेंगे। यदि आपको टेस्ट देकर मजा आया हो, आपको लगा हो कि कई बातें नई सीखी हमने और हमारे लिए टेस्ट उपयोगी था, तो जरूर एक बार मैं आप लोगों से अपील करता हूँ कि आप जरूर एक बार इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा अपने साथियों तक, ग्रुप्स वगैरह में जहाँ भी आप कर सकते हो जरूर कर दीजिएगा। डैड हैज गिवन, डैड क्या है, सब्जेक्ट है, हैज गिवन क्या है, प्रेडिकेटर है। The carol singers, the carol singers ये क्या है आपका, किनको दिया, ऑब्जेक्ट को दिया। A cheque for a thousand pounds, ये पूरी की पूरी क्या है, क्या दिया, ये पूरी नाउन फ्रेज, ठीक है, ये यहाँ तक पूरी है, ये इसका चेक हेडवर्ड है। फॉर अ थाउजेंड पाउंड्स इसका क्या है, पोस्ट मॉडिफायर है, लेकिन है एक ही फ्रेज। ये कौन सी है, नाउन फ्रेज है। नाउन फ्रेज का प्रीपोजिशनल फ्रेज हेडवर्ड है, सॉरी पोस्ट मॉडिफायर है। तो ये क्या है इसका, डैड इसका सब्जेक्ट है, हैज गिवन, ये इसकी, ये इसका एक ऑब्जेक्ट, और ये क्या दिया उनको, एक चेक दिया, किसके लिए, थाउजेंड पाउंड्स के लिए, तो ये भी इसका ऑब्जेक्ट है। इस प्रकार से इसके जो आंसर हैं वो एस पी ओ ओ इसके आंसर्स हैं। इस प्रकार से आज का हमारा ये टेस्ट कंप्लीट होता है। किसके कितने मार्क्स आए एक बार जरूर बता दें, और इसी प्रकार से आप सब लोग तैयारी करते रहें। Thank you, thank you very much.